So good morning guys, तो चलिए स्टार्ट करते हैं 16 मई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, हाल ही में भारत और किस देश के बीच समुद्र शक्ति अभ्यास का आयोजन किया गया? तो आंसर होगा इंडोनेशिया। तो यह है समुद्र शक्ति अभ्यास, ये एक नौसेना अभ्यास है, नेवल एक्सरसाइज है, भारत और इंडोनेशिया के बीच में हुआ 14 से लेके 19 मई 2023 तक। कहां पे? तो बाटम इंडोनेशिया में। ये इस बार इसका चौथा संस्करण है और इसमें भारत की ओर से आईएनएस कवरत्ती ने और भारतीय नौसेना के डॉर्नियर समुद्री गश्ती विमान और चेतक हेलीकॉप्टर ने हिस्सा लिया। अच्छा, यहां पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, लेकिन उससे पहले इंडोनेशिया की अगर बात करें तो इसकी अभी नई कैपिटल क्या बन गई? नुसंतारा, जो कि बोर्नियो द्वीप पर है। पहले इसकी कैपिटल क्या थी? जकार्ता। वैसे जकार्ता में किसका हेडक्वार्टर है? आसियान का। अच्छा, आसियान का अभी 11वां नवीनतम सदस्य देश कौन सा बन गया? तिमोर लिस्ते बन गया। और आपको याद है वैसे तो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता 2023 में तो भारत कर रहा है, लेकिन 2022 में किसने की थी? इंडोनेशिया ने। 2022 में ही पहली बार हमने थॉमस कप जीता, जो कि पुरुषों का बैडमिंटन टूर्नामेंट है, उसमें हमने इंडोनेशिया को ही हराया था। तो ये तो इंडोनेशिया से संबंधित कुछ पॉइंट्स हो गए। अब हमने कहा अभी हमने इंडोनेशिया के साथ में समुद्र शक्ति नाम की एक्सरसाइज की, तो इसी से मैं आपको याद दिला दूं कि इंडोनेशिया के साथ हम गरुड़ शक्ति नाम की एक्सरसाइज भी करते हैं। लेकिन अगर आप इसको अलग-अलग तोड़ोगे, गरुड़ को और शक्ति को, तो ये हम करते हैं फ्रांस के साथ, यानी कि गरुड़ भी हम फ्रांस के साथ करते हैं, शक्ति नाम की एक्सरसाइज भी हम फ्रांस के साथ करते हैं। लेकिन अगर आप पूछोगे उदार शक्ति नाम की एक्सरसाइज हम किसके साथ करते हैं? मलेशिया के साथ में। आप कहोगे मित्र शक्ति एक्सरसाइज हम किसके साथ, हम किसके साथ करते हैं? श्रीलंका के साथ में। आप कहोगे कोंकण शक्ति एक्सरसाइज हम किसके साथ करते हैं? ब्रिटेन के साथ। अच्छा, शक्ति से याद आएगा ऑपरेशन शक्ति, ये हमारा दूसरा परमाणु परीक्षण था जो कि पोखरण में हुआ था 1998 में। पहला वाला होता 1974 में और उसका निकनेम था स्माइलिंग बुद्धा। और अगर आप डेली हमारा Current Affairs का लेक्चर देखते हैं तो आपको पता है जब भी मिलिट्री एक्सरसाइज वाला क्वेश्चन आता है तो 2023 में जितनी भी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज हमने की है वो सारी मैं आपको हर बार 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 रिवाइज कराता हूं। तो आज इस क्वेश्चन में मैं पहली बार आपको रिवाइज नहीं करा रहा हूं, लेकिन मैं चाहता हूं जो जो भी एक्सरसाइज हमने पढ़ी है, जो जो भी आपको याद आ रही है, कमेंट बॉक्स में लिखने की कोशिश करो और फिर, फिर आप देखो कि कौन सी एक्सरसाइज आपको याद नहीं है जो हम पढ़ चुके हैं एक्चुअली में। इससे आपको एक पॉइंट क्लियर हो जाएगा कि हाँ, ये कुछ एक्सरसाइजेज हैं जो मुझे याद है और कुछ ऐसी है जो मैं भूल गया या भूल गई हूं, तो उसे समय रिवाइज कर लेना चाहिए।
और सेशन अच्छा लगे तो लाइक करके शेयर जरूर कर देना, अभी मैं आपको बता रहा हूँ, फिर आप भूल जाते हो वरना। बाकी इनकी क्विज बना करके डेली अपलोड की जाती है आपकी crack exam Application पे, वहीं पे PDF भी आपको मिल जाएगी, बिल्कुल फ्री में आप Download कर सकते हैं। Crack exam Application का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अभी हम बढ़ेंगे आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में भारत के बयासीवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन बने? तो आंसर होगा वुप्पल्ला प्रणीत। तो तेलंगाना के 15 वर्षीय शतरंज खिलाड़ी है वुप्पल्ला प्रणीत और अभी ये भारत के 82 नंबर के शतरंज ग्रैंड मास्टर बन गए हैं। बाकी देखो, अभी हमने पढ़ा था कि सत्रहवें विश्व शतरंज चैंपियन कौन बने? डिंग लिरेन, ये चाइना के हैं। वैसे अभी दिल्ली इंटरनेशनल ओपन शतरंज का खिताब किसने जीता? अरविंद चिदम्बरम ने। और एशियाई शतरंज महासंघ ने किसे वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी चुना था? डी गुकेश को। अभी 2022 में पहली बार फिडे शतरंज ओलंपियाड हुआ था भारत में, चेन्नई में हुआ था ये, चौवालीसवें नंबर का था ये, और इसका मैस्कॉट शुभंकर था थम्बी, इसको उज्बेकिस्तान ने जीता था। और ये हर दो दो साल में होता है, तो अब 2024 में होगा ये हंगरी के बुडापेस्ट में, और फिर 2026 में उज्बेकिस्तान में। वैसे आप जानते ही हो हमारे पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर थे विश्वनाथ आनंद, और उनके ऑटोबायोग्राफी का नाम है माइंड मास्टर, और उन्होंने 1991-92 में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जीता था, जिसका नाम अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है, जिसमें तो अभी पुरस्कार राशि भी साढ़े सात लाख रुपए से बढ़ा के पच्चीस लाख रुपए कर दी गई है। ये भी याद रखना 2022 का ये मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किसने जीता? अचंता शरत कमल ने। ये टेबल टेनिस प्लेयर हैं, तमिलनाडु से हैं। वैसे हमारी पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन थी? एस विजय लक्ष्मी थी। बताओ वर्ल्ड चेस डे कब मनाते हैं? 20 जुलाई को मनाते हैं। और भारत में पहली बार चेस एकेडमी कहाँ खुलेगी? भुवनेश्वर में। और फिडे की बात करें, चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी है, इसका हेडक्वार्टर है लुजैन स्विट्जरलैंड में, और इसके वाइस प्रेसिडेंट अभी बने थे ये विश्वनाथ आनंद, 2022 में ही बने थे। तो ध्यान रखना ये। बढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा 15 मई को। तो परिवारों के महत्व और समाज में उनकी भूमिका के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 15 मई को इंटरनेशनल फैमिली डे के रूप में मनाया जाता है। और इस बार इसकी थीम क्या है? जनसांख्यिकीय रुझान और परिवार। पहली बार इस दिन को 1994 में मनाया। एक और डे होता है इसी से संबंधित, मैं आपको याद दिलाऊं, international day of family remittance, परिवार प्रेक्षण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 16 जून को होता है वो। चलो आप मुझे बताओ, one family one identity portal ये किसने लॉन्च किया था? उत्तर प्रदेश ने। और आपको याद है जी ट्वेंटी समिट को होस्ट तो इस बार भारत कर रहा है, भारत इसकी मेजबानी कर रहा है मतलब। और इस बार इसकी थीम क्या है? One earth one family one future, यानी कि वसुधैव कुटुंबकम।
अब इंपॉर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, चलो रिवाइज करते हैं मई के सारे इंपॉर्टेंट डेज को, और याद है तो मेरे साथ साथ बोलना। जब आप चीज़ों को बोलोगे ना तो वो चीज़ें आपको जल्दी याद होगी और लंबे समय तक याद रहेंगी, ये फैक्ट बात है। चलो बोलना। एक मई को विश्व श्रम दिवस मनाया, वर्ल्ड लेबर डे। दो मई को विश्व ट्यूना दिवस मनाया। दो मई को हमने विश्व अस्थमा दिवस भी मनाया, जो कि मई मई के पहले मंगलवार को होता है। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है। चार मई को कोयला खनिज दिवस हो गया। चार मई को अंतर्राष्ट्रीय अग्निशामक दिवस मनाया। पांच मई को विश्व हाथ स्वच्छता दिवस। सात मई को विश्व एथलेटिक्स दिवस। आठ मई को वर्ल्ड थैलेसीमिया डे। आठ मई को वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। ग्यारह मई को नेशनल टेक्नोलॉजी डे हो गया, प्रौद्योगिकी दिवस। बारह मई को अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस। बारह मई को ही अंतर्राष्ट्रीय पादप स्वास्थ्य दिवस। और तेरह मई को अभी विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया, जो कि साल में दो बार मनाते हैं, मई और अक्टूबर के दूसरे शनिवार को। तो इस बार तेरह मई को और चौदह अक्टूबर को मनाएंगे हम। तो ये डेज आप ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम ये कहाँ पे शुरू हुआ? तो आंसर होगा उत्तराखंड। तो smart school smart block programme को अभी उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, उन्होंने शुरू किया है। इसे उत्तराखंड के चंपावत जिले से शुरू किया गया। तो नाम से ही क्लियर है, स्कूल को स्मार्ट बनाया जाएगा, यानी कि वहां पे डायग्राम वगैरह जो पढ़ने में बच्चों की किताब वगैरह में आते हैं, डायग्राम कोई फोटो वगैरह आता है, उससे समझाना है चीजों को, तो उसके लिए डिजिटल जाएंगे हम, मतलब टीवी की स्क्रीन पे दिखाया जाएगा उन चीजों को। वहां पे आप ऑडियो और वीडियो लेक्चर्स भी देख सकोगे, या एक लाइन में कहूं तो स्कूल को डिजिटल बनाया जाएगा। जैसे पहले हम लोगों के टाइम पे क्या होता था, हम लोगों को कुछ भी पढ़ना है तो हमें इमेजिन करना पड़ता था। जैसे कोई भी बुक में कोई भी फोटो आ गया, कोई भी चित्र आ गया, कोई भी मशीन आ गई, तो हमारे टीचर समझाते थे ब्लैक बोर्ड पे, तो वो एक बार डायग्राम बना दिया या जो बुक में है कि बेटा ये ऐसे ऐसे चलती है, ये ब्लेड ऊपर जाती है, ये नीचे आती है, ऐसे रोटेट करता है, ऐसे होता है, ऐसे होता है। हम इमेजिन करते थे हाँ ऐसा होता होगा। लेकिन आज के समय पे ये इतना आसान हो गया है, स्कूल में एक टीवी लगा दो, आजकल यूट्यूब में सब मिलता है, ऑनलाइन जाओ, सर्च मारो वो टॉपिक, जैसे कोई मशीन आप पढ़ा रहे हो या प्लांट कुछ भी आप रिलेटेड कुछ भी पढ़ा रहे हो, रहे हो यूनिवर्स को आप पढ़ा रहे हो, बारिश से रिलेटेड कोई टॉपिक पढ़ा रहे हो, खेतों से रिलेटेड कोई टॉपिक पढ़ा रहे हो, उसका वीडियो चला दो, वो विजुअलाइज होगा ना बच्चे को, वो आराम से समझ जाएगा। खैर हमारा क्वेश्चन समझ में आ गया ना आपको, स्मार्ट स्कूल स्मार्ट ब्लॉक कार्यक्रम ये कहाँ शुरू हुआ? उत्तराखंड में। तो ये रहा मैप में उत्तराखंड। देखो इसकी दो कैपिटल है, जो विंटर कैपिटल देहरादून है और ग्रीष्मकालीन राजधानी समर कैपिटल गैरसैंण है। मुख्यमंत्री आपने कहा पुष्कर सिंह धामी है, तो गवर्नर गुरमीत सिंह हो गए। अभी आपको याद होगा उत्तराखंड ने मुख्यमंत्री कौशल उन्नयन और वैश्विक रोजगार योजना शुरू की थी। उत्तराखंड का जो माणा गांव है ये देश का पहला गांव बन गया है, जो पहले आखिरी गांव था। और अभी रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य उत्तराखंड बना।
भारत का पहला इलेक्ट्रिक तीर्थ यात्रा गलियारा ये उत्तराखंड में बनाया जा रहा है। अभी डस्ट लेक एक्सरसाइज जो हमने उज्बेकिस्तान के साथ में की थी वो उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में ही की थी। देश की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल निर्माण फैक्ट्री कहाँ बनेगी? कहाँ बनेगी? उत्तराखंड के रुद्रपुर में। कौन बनाएगा? Luminous power technology. और अभी गणतंत्र दिवस परेड की सर्वश्रेष्ठ झांकी उत्तराखंड की मानसखंड झांकी को चुना गया था। बाकी अभी उत्तराखंड ने मुख्यमंत्री लखपति दीदी योजना शुरू की थी और प्री प्राइमरी लेवल पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी को लागू करने वाला पहला राज्य बना ये। और बताओ किस राज्य में पहली बार दुर्लभ मांसाहारी पौधे की प्रजाति मिली? उत्तराखंड, उत्तराखंड के चमोली जिले में। और उत्तराखंड के देवस्थल में देश का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया। और उत्तराखंड विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी? ऋतु खंडूरी भूषण। उत्तराखंड ने ही हिम प्रहरी योजना शुरू की थी। भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र किस राज्य में खोला गया? तो भी आंसर होगा उत्तराखंड। और भूकंप अलर्ट एप्लीकेशन को लॉन्च करने वाला पहला राज्य उत्तराखंड है। यहीं पे बेरोजगार युवाओं के लिए होप पोर्टल लॉन्च किया गया था। घरों की पहचान चेली का नाम योजना यहाँ की है। मुख्यमंत्री महालक्ष्मी योजना यहाँ की है। नंदा गोरा योजना है। वात्सल्य योजना है। एक भितोली उत्सव है, वो भी यहाँ पे मनाया जाता है। फूलदेई त्योहार हो गया, हरेला उत्सव हो गया, ये उत्तराखंड का है, जबकि हरेली त्योहार है वो छत्तीसगढ़ का है। तो इतने पॉइंट आप यहाँ के याद रखें। हम बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किसने ला लीगा का खिताब जीता? तो आंसर होगा बार्सिलोना। तो अभी बार्सिलोना ने एस्पेनयोल को हराकर ला लीगा 2022-23 का खिताब जीत लिया है। ये बार्सिलोना की चार साल में पहली ला लीगा खिताबी जीत है और कुल मिलाकर के सत्ताईसवीं जीत है। वैसे आपको बता दूं, अभी तक रियल मैड्रिड ने सबसे ज्यादा बार यानी कि 35 बार ला लीगा खिताब जीता है। अच्छा, वैसे फुटबॉल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो Current Affairs से संबंधित है वो आपको मैं रिवाइज जरूर कराऊंगा। जैसे कि पहला प्रश्न, Laureus sportsman of the year का अवार्ड किसने जीता? लियोनेल मेसी ने। और इन्होंने अभी world team of the year का अवार्ड भी प्राप्त किया अर्जेंटीना पुरुष फुटबॉल टीम का। क्योंकि आपको पता है अभी मेंस फुटबॉल वर्ल्ड कप हुआ था, आ, कतर में हुआ था 2022 के लास्ट में, जो कि इसका बाईसवां संस्करण था, जिसका शुभंकर मैस्कॉट था लाइब, उसको अर्जेंटीना ने जीता था फ्रांस को हरा करके, तो उसी के लिए ये अवार्ड मिला। अभी फोर्ब्स की दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले खिलाड़ी, हाईएस्ट पेड एथलीट की सूची आई है, उसमें टॉप पर क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं।
और फुटबॉल का प्रतिष्ठित हीरो सुपर कप 2023 ये केरल में हुआ, जिसको उड़ीसा ने जीता बंगलुरु फुटबॉल क्लब को हरा करके। और अभी 2023 में इंटर कॉन्टिनेंटल फुटबॉल कप ये होंगे भुवनेश्वर में। और 2023 में फीफा अंडर 20 विश्व कप ये अर्जेंटीना में होंगे, जो पहले इंडोनेशिया में होने थे। 2023 में फीफा महिला विश्व कप ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में होंगे, जिसका मैस्कॉट शुभंकर है तजुनी, जो कि एक पेंगुइन है। और आपको याद है 2022 में FIFA under 17 women's world cup ये भारत में हुआ था, उसको स्पेन ने जीता था कोलंबिया को हरा करके। वैसे 76 नंबर की संतोष ट्रॉफी को किसने जीता? कर्नाटक ने जीता मेघालय को हरा करके। अच्छा, फीफा की बात करते हैं। फीफा की स्थापना होती है 1904 में, हेडक्वार्टर है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में और प्रेसिडेंट है ज्ञानी इन्फेंटिनो। फुटबॉल से संबंधित कुछ कप एंड ट्रॉफीज भी ध्यान रखो, जैसे कि रोवर्स कप हो गया, संतोष ट्रॉफी हो गया, सुब्रोतो कप हो गया, डुरंड कप हो गया, आशुतोष कप हो गया, मर्डेका कप हो गया। ध्यान रखना ये कई बार ये कप देके पूछ लेते हैं इसका संबंध किस खेल से है, ध्यान रहेगा। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, हाल ही में इटालियन ओपन का खिताब किसने जीता? तो आंसर होगा कार्लोस अल्काराज ने। तो स्पेन के टेनिस प्लेयर हैं कार्लोस अल्काराज और एटीपी रैंकिंग में नंबर वन ये अभी बन गए हैं। अल्काराज ये इटालियन ओपन में डेब्यू मैच जीत के साथ ही इस मुकाम पर पहुंच गए हैं कि ये एटीपी रैंकिंग में नंबर वन प्लेयर बन गए हैं। और इस तरह से उन्होंने किसे पीछे छोड़ दिया? सर्बिया के नोवाक जोकोविच को। और इस इटालियन ओपन में उन्होंने किसको हराया? तो स्पेन के ही अल्बर्ट रामोस को। कार्लोस अल्काराज से याद आएगा, अभी मैड्रिड ओपन में मेन सिंगल का टाइटल इन्होंने ही जीता था। और अभी कार्लोस अल्काराज ने अपना लगातार दूसरा बार्सिलोना खिताब भी जीता था। अगर मैं आपसे पूछूं कि एटीपी मास्टर्स 1000 खिताब जीतने वाले सबसे उम्रदराज टेनिस खिलाड़ी कौन बन गए, तो आंसर होगा रोहन बोपन्ना। वैसे अभी इसी साल अर्जेंटीना ओपन 2023 को भी जीता है कार्लोस अल्काराज ने ही। अभी तो कार्लोस ही छाए हुए हैं भैया। बाकी वैसे तो साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं। अभी आपका ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था, उसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है आर्यना सबालेंका ने, ये बेलारूस की हैं। और मेन सिंगल टाइटल जीता नोवाक जोकोविच ने, वो सर्बिया के प्लेयर हैं। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में पोकर के गॉडफादर का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो आंसर होगा डॉयल ब्रुनसन। तो पोकर के गॉडफादर कहे जाने वाले डॉयल ब्रुनसन का भी 89 वर्ष की उम्र में अमेरिका में निधन हो गया। डॉयल ब्रुनसन, इन्होंने अपने करियर में पोकर टूर्नामेंट की 10 विश्व सीरीज जीती है। इसके अलावा उन्होंने 1976 और 1977 में विश्व चैंपियनशिप भी जीती थी और 1988 में उन्हें पोकर हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया था और उन्हें टेक्सास डॉली के नाम से भी जाना जाता है, लेकिन अभी उनका निधन हो गया। आप जानते हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के गॉडफादर किन्हें कहा जाता है? जेफरी हिंटन को। और इनका नाम अभी न्यूज में था क्योंकि इन्होंने गूगल को छोड़ दिया है। और आप जानते हो भी इंटेल के सह संस्थापक का भी निधन हो गया, नाम गॉर्डन मूर है। और चीन के हाइब्रिड चावल का जनक कहा जाता था युआन लांगपिंग को, इनका भी निधन हो गया। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान रखना। बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में भारत पदक तालिका में मेडल लिस्ट में कौन से स्थान पर रहा? चौथे स्थान पे। अच्छा, ये पुरुषों की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 ये कहाँ पे हुई? ताशकंद उज्बेकिस्तान में, और इसमें टॉप पे रहा उज्बेकिस्तान। भारत इसमें चौथे स्थान पे रहा। भारत ने इसमें तीन मेडल जीते हैं, तीनों के तीनों कांस्य पदक ब्रॉन्ज मेडल हैं। कौन कौन है वो जिन्होंने ये मेडल जीते? दीपक भोरिया, मोहम्मद हुसामुद्दीन और निशांत देव। और आप जानते हो अभी महिला विश्व मुक्केबाजी 2023 हुई थी, कहाँ पे हुई थी? नई दिल्ली में, जिसके ब्रांड एम्बेसडर एमसी मैरीकॉम और फरहान अख्तर बने थे, कई बार बताया मैंने आपको। तो उसमें चार गोल्ड आए थे हमारे पास। कौन कौन लाई थी? निखत जरीन, स्वीटी बुर्रा, नीतू घनघस और लवलीना बोरगोहेन। वैसे भी अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ के उपाध्यक्ष कौन बने थे? अजय सिंह बने थे। ये बॉक्सिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के प्रमुख हैं। और अगर पूछे कि 2022 का BBC emerging Indian sports women of the year 2022 किसे चुना गया? नीतू घनघस को। वैसे इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? लुजेन स्विट्जरलैंड में, और प्रेसिडेंट है उमर क्रेमलेव। ध्यान रखना, ये बढ़ते हैं आगे। चलिए फिर बताइए, भारत यूरोपीय संघ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद की पहली मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन कहाँ किया गया? ब्रुसेल्स में। तो भारत और यूरोपियन यूनियन की पहली व्यापार और प्रौद्योगिकी की मंत्री स्तरीय बैठक का आयोजन अभी कहाँ पे हुआ? ब्रुसेल, बेल्जियम में। और इसमें भारत की तरफ से पीयूष गोयल शामिल हुए, जो कि हमारे वाणिज्य व उद्योग मंत्री हैं। देखो यूरोपियन यूनियन की बात करें ना, इसमें टोटल सदस्य देश कितने हैं? सत्ताईस है। सत्ताईसवें नंबर का बना था क्रोएशिया, और अभी क्रोएशिया बीसवां देश बना यूरो करेंसी को अपनाने वाला। ये पॉइंट भी ध्यान रखना। तो आप कह सकते हो यूरोपियन यूनियन ये 27 यूरोपीय देशों का एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसकी स्थापना होती है 1993 में। और यूरोपियन यूनियन से कौन सा देश अलग हुआ था?
ब्रिटेन, उसी को ब्रेग्जिट कहा गया। वैसे यूरोपियन यूनियन का हेडक्वार्टर है ब्रुसेल, बेल्जियम में, यहीं पे नाटो का भी तो है। और इसके अध्यक्ष कौन है? उर्सुला वॉन डेर लेन। चलो मुझे बताओ, अभी यूरोप के सबसे बड़े परमाणु रिएक्टर को किस देश में चालू किया गया? तो आंसर होगा फिनलैंड में। फिनलैंड याद है ना, ये नाटो का इकतीसवां सदस्य देश बना है। अच्छा, इस बार हम जी ट्वेंटी के साथ शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की भी अध्यक्षता कर रहे हैं। तो अब इसकी विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ पे हुई थी? गोवा में। और आयुष मंत्रियों की बैठक हुई गुवाहाटी में। और ये प्रश्न अभी एग्जाम में आया था। हमने कहा जी ट्वेंटी की भी अध्यक्षता भारत के पास है इस बार, और इसके शेरपा बनाए गए थे अमिताभ कांत को। और इसकी थीम क्या है? One earth one family one future, जैसे हमने बोला वसुधैव कुटुंबकम। और इस साल ब्रिक्स देशों की अध्यक्षता ये किसके पास है? तो देखो 2021 में हमारे पास थी, फिर चाइना चली गई, फिर 2023 में इसकी अध्यक्षता साउथ अफ्रीका के पास है। ऐसे हम पता लगा लेते हैं, तो ये ध्यान रखना, आप पढ़ते आगे। चलिए फिर बताइए, अभी हाल ही में किस भारतीय अभिनेत्री को टाइम मैगजीन ने अपने कवर पर प्रदर्शित किया? तो आंसर होगा दीपिका पादुकोण। तो अभी भारतीय एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण को टाइम मैगजीन ने अपने कवर पेज पर प्रदर्शित किया है। दीपिका पादुकोण को इस ग्लोबल स्टार का टैग मिला है। तो अब ये गिने चुने भारतीय सेलिब्रिटीज में शामिल हो गई हैं जो टाइम मैगजीन के कवर पेज पर अपनी जगह बना चुकी हैं। वैसे आपको याद दिला दूं कि दीपिका पादुकोण को 2018 में टाइम मैगजीन के द्वारा अपनी 100 सबसे प्रभावशाली सूची में भी शामिल किया गया था। और टाइम मैगजीन से याद आएगा, चलो बताओ भी किसे पर्सन ऑफ द ईयर 2022 चुना गया? तो आंसर होगा व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को, यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं ये। तो ध्यान रखना, ये बढ़ते आगे। अच्छा, अब हम कल के Current Affairs का क्विक रिवीजन करेंगे। तो पहला प्रश्न आपसे पूछा, किसे सीबीआई का नया डायरेक्टर बनाया गया? प्रवीण सूद को। फिर आपसे पूछा दिसंबर 2023 में वैश्विक आयुर्वेद मेले का आयोजन कहाँ होगा? तो ये तिरुवनंतपुरम में। अगला प्रश्न पूछा, किस संस्था ने बैंक क्लिनिक नाम से पोर्टल शुरू किया? तो आंसर होगा अखिल भारतीय बैंक कर्मचारी संघ, all India bank employees association ने। फिर आपसे पूछा, किस देश ने स्टे इन योर लेन अभियान शुरू किया? यूनाइटेड अरब अमीरात। फिर आपसे पूछा, अभी किसे गोविंद स्वरूप पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया? जयंत विष्णु नार्लिकर। फिर आपसे पूछा, प्यूमा इंडिया के नए मैनेजिंग डायरेक्टर कौन बने? के बाल गोपालन। अगला प्रश्न पूछा, फीड फूड डिलीवरी एप्लीकेशन है वायु, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने सुनील शेट्टी। अगला प्रश्न है, स्पेस एक्स ने किस वर्ष तक दुनिया का पहला वाणिज्यिक अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन लॉन्च करने की करने की घोषणा की? 2025। फिर आपसे पूछा, अभी किस बंदरगाह को सागर श्रेष्ठ सम्मान 2022-23 से सम्मानित किया गया? कोचिन पोर्ट को।
फिर आपसे पूछा अभी आईपीएल के इतिहास में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बने? यशस्वी जायसवाल। और गाइज अभी भी आपने वीडियो को लाइक नहीं करा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें, भूल जाते हो आप लोग। और शेयर भी ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में, जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, तो करना ज़रूर। अब होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल के वीडियो में आपसे पूछा था कि सांख्यिकी 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार किसने जीता, तो आंसर होगा सी आर राव। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया है। अब ये रहा आज का आपका होमवर्क प्रश्न।